दोस्तों नमस्कार, आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से money transfer कैसे किया जाता है। बहुत सारे दोस्त ने कमेंट किया कि जब हम इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से money transfer करते हैं तो यहाँ पे चार्ज कट जाता है money transfer करते समय। तो मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आपको चार्ज नहीं लगेगा जब आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से ट्रांसफ़र करेंगे, यानी कि IPPB app से अगर आप ट्रांसफ़र करेंगे तो सिंपली होता क्या है, जब आप होम पेज पे आते हैं, होम पेज पे आने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलते हैं money transfer करने का। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे देखिए व्यू बैलेंस, यहाँ पे आपका अकाउंट बैलेंस आपको दिखाया जाता है। उसके बाद नीचे स्टेटमेंट है, उसके बाद उसके नीचे देखिए सेंड मनी है। जब आप यहाँ पे क्लिक करके आप किसी को भी money transfer करेंगे तो यहाँ से आपको चार्ज लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि होम पेज पे आते हैं और यहाँ पे देखिए सेंड मनी लिखा हुआ है और यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से क्लिक करके यहाँ पे अगर आप फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको जाहिर सी बात है आपको चार्ज देना पड़ेगा। तो चार्ज नहीं देने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे बैक आएंगे, होम पेज पे आएंगे तो यहाँ पे देखिए भीम UPI है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो जब यहाँ पे क्लिक करेंगे भीम UPI पे तो आपको एक और ऑप्शन दिखेगा सेंड मनी का। तो सेंड मनी पे आप क्लिक करके money transfer कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आ चुका है, कॉन्टैक्ट के द्वारा आप money transfer कर सकते हैं, भीम UPI के द्वारा money transfer कर सकते हैं, अकाउंट प्लस IFSC code के माध्यम से आप money transfer कर सकते हैं। जब आप यहाँ से करेंगे तो आपका कोई भी money transfer करते समय चार्ज नहीं लिया जाएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे अकाउंट प्लस IFSC code के द्वारा भी आप यहाँ पे कर सकते हैं और भीम UPI के द्वारा भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट के द्वारा भी कर सकते हैं। तो चलिए हम ये आपको दिखाते हैं अकाउंट नंबर के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए जिन व्यक्ति को आप पेमेंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनका नाम, उनका अकाउंट नंबर और फिर से दोबारा कंफर्मेशन के लिए अकाउंट नंबर, उसके बाद उनका IFSC code. तो अगर आप IFSC code नहीं जानते हैं तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। सर्च IFSC code पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद उनका बैंक अकाउंट नाम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे ऐड कर दिए। स्टेट ऐड करेंगे, उनका जो भी स्टेट है ऐड कर दीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद कौन सा ब्रांच है, ब्रांच यहाँ पे ऐड कर दीजिएगा। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए आपका IFSC code निकल जाएगा। IFSC code जब निकल जाएगा तो यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे IFSC code दे देंगे, नहीं तो उनसे आप मांग भी सकते हैं IFSC code. उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको रिसेंट ट्रांजैक्शन यहाँ पे आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं कि आपको रिसेंट ट्रांजैक्शन आप हाल ही फिलहाल में किसको किए हैं, सारा डिटेल यहाँ पे इंटर कर दे। सारा डिटेल इंटर करने के बाद आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अमाउंट इंटर करेंगे। तो जैसा कि हम यहाँ पे 1500 इंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे रिमार्क में आप कुछ भी मैसेज आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू बटन पे आप क्लिक करेंगे। एक यहाँ पे डिटेल्स आएगा, सारा आपका डिटेल सही है तो यहाँ पे कंफर्म बटन पे आप क्लिक करेंगे। कंफर्म बटन पे क्लिक करने के बाद जो आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में मोबाइल नंबर दिए हैं उसमें एक OTP आएगा। OTP को इंटर करने के बाद सबमिट बटन पे आप क्लिक करेंगे।
तो चलिए हम सबमिट बटन पे क्लिक कर देते हैं और सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मेरा मनी ट्रांसफ़र हो चुका है, जो कि एक भी चार्ज नहीं लगेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 1500 का 1500 यहाँ पे अमाउंट ट्रांसफ़र हो चुका है। जब आप यहाँ पे बैक आ जाएंगे होम पेज पे, बैक आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अब मेरे खाते में जो बैलेंस बचा हुआ है और यहाँ पे व्यू स्टेटमेंट हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए कोई भी यहाँ पे चार्ज नहीं लगा है, तो यहाँ पे डेबिट हो चुका है। तो यहाँ पे इस तरह से अगर आप करेंगे तो कोई भी चार्ज आपको नहीं लगेगा। तो इसी तरह से आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।